यस गाइस, तो फाइनली आप देख सकते हो 10th board science and technology का पेपर जो कि पार्ट वन का है, बहुत ही वायरल चल रहा है, जो कि बोर्ड एग्जाम पेपर पैटर्न 2024 अनुसार लिया गया है। साथ में पेपर बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो पूरा क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पर देख लेना है। साथ में इसमें से कुछ important most important board level question आपको मिलने वाले हैं, वह भी आपको एग्जाम पेपर से, बोर्ड एग्जाम पेपर से पहले ज़रूर रट के जाने हैं। तो पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। साथ में अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और आप देख सकते हो फर्स्ट पेज आपको किस प्रकार देखने को मिलता है। यहाँ पर सब्जेक्ट मेंशन होता है और इंपॉर्टेंट मतलब आपको ये जो इंस्ट्रक्शन है ये सबसे पहले आपको पढ़ के जाने हैं ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो पेपर के दौरान। तो चलिए पेपर को कर लेते हैं start. Question number first A, choose the correct alternative. यहाँ पर आपको पांच एमसीक्यू मिलेंगे, ठीक है। सबसे पहले फर्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। As we go above the earth surface the value of G. आपको पता होगा जैसे जैसे आप यहाँ पर, अ, अबो द अर्थ जाएंगे, अबो द अर्थ सरफेस जाएंगे, आपका जो यहाँ पर जी का वैल्यू है डिक्रीज होते जाएगा। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट होने वाला है, डिक्रीज। अ, देखिए आपको इस टाइप क्वेश्चन बन सकता है, तो ये क्वेश्चन आपको जरूर करके जाना है। उसके बाद देखिए the reaction of iron nail with copper sulphate solution is reaction. तो आपको यहाँ पर, अ, अ डिस्प्लेसमेंट, अ, यह कौन सा रिएक्शन होने वाला है, और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो सिंपल आपको यहाँ पर डेफिनेशन भी बन सकता है, तो आपको एक बार देख लेना है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। उसके बाद देखिए the vapour content, the vapour content in the air is measure using a physical quantity called. तो आप देखिए डेफिनेशन पे भी क्वेश्चन आपको बन सकता है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन रहने वाला है एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपको टिक करना है। उसके बाद देखिए the phenomenon in which the ice convert to liquid due to the applied pressure and then convert to ice once the pressure is remove is called. तो इसे क्या कहते हैं, इसे आपको रिगुलेशन, ठीक है, रिगुलेशन इसको कह-, कहा जाता है। तो आपको सिंपल यह टर्म ध्यान में रखनी है, एज सच इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि आपको हर एक पेपर में मैंने कहा है ऊपर वाले पांच एमसीक्यू आपको देख लेना है और आपका जो यहाँ पर वन, यानी कि शॉर्ट आंसर आपको एक क्वेश्चन लिखना होता है, क्वेश्चन का आंसर आपको ईजिली इन वन वर्ड लिखना होता है, वो पांच क्वेश्चन हर एक पेपर के आपको करके जाने हैं। तो आप देखिए, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन है carbonate ores are strongly heated in a limited supply of air to transfer them into the oxide, this process is called. आपको पता होगा इसे कहते हैं कैल्सिनेशन। तो सिंपल आपको यहाँ पर पांच जो एमसीक्यू है रट लेने हैं और उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे most important board level question की, जो कि आपको इंपॉर्टेंट टिक मार्क करके मिलने वाले हैं, वो हो गए दो मार्क्स, तीन मार्क्स, चार मार्क्स के। तो सिंपल जो यहाँ पर लगभग पाँच एमसीक्यू और पाँच वेरी शॉर्ट, अ, क्वेश्चन आंसर आपको ये देख लेने होते हैं। देखिए एक क्वेश्चन आपको इस टाइप बनता है, अ, स्टेट ट्रू और फॉल्स, एक आपको स्टेटमेंट मिलेगा और आपको यानी कि बताना होगा कि ट्रू है या फिर फॉल्स। तो सिंपल क्वेश्चन बनेगा, डोंट वरी। उसके बाद देखिए एक क्वेश्चन आपको इस टाइप बनने वाला है, मैच, अ, मैच द पेयर, अ, यहाँ पर आपको कॉलम ए में एक, अ, यानी कि टर्म मिलेगा, उसके बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए जाएंगे, तो इसके लिए आप तैयार हो जाइए। उसके बाद आपको एक ऑड वन आउट का क्वेश्चन मिलेगा, तो ये पाँचों के पाँचों आपको क्वेश्चन देख लेने हैं, ठीक है। तो चलिए बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। तो देखिए question number two A, give the scientific reason. इसमें आपको दो ही क्वेश्चन सॉल्व करना है और लगभग तीन क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। मैंने हर एक पेपर में कहा है आपको कि आपको लगभग यहाँ पर एक क्वेश्चन ऐसा मिलेगा जो आप खुद से लिख सकते हो। तो देखिए इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या कुछ बनने वाला है। A pencil deep into the water obliquely, उसके बाद देखिए appears bent at the surface of water, तो ऐसा क्यों होता है, आपको रीजन एज सच पढ़ लेना है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं। बट ये दो, लगभग दूसरा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जो कि है sodium is always kept in kerosene. Most important question है गाइस, आप इसे ज़रूर करके जाते हो। तो दो मार्क्स के लिए आपको इस टाइप क्वेश्चन बन सकता है, तो आप इसे ज़रूर करके जाते हो। आ, दूसरे क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टू बी, जिसमें आपको लगभग यहाँ पर थ्री क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं और लगभग आपको यहाँ पर आ, पाँच क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो थ्री क्वेश्चन आप मोस्टली प्रायोरिटी दीजिए कि आप थ्योरेटिकल क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। देखिए distinguish between reflection of light and refraction of light, आपको डेफिनेशन भी बन सकता है रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उसके बाद देखिए मैंने लगभग प्रीवियस लगभग दो पेपर लिए, ठीक है, दो मैंने सेमी इंग्लिश स्टूडेंट के पेपर लिए, तो दोनों के दोनों आपको देख लेने, क्योंकि इस टाइप क्वेश्चन और आपका जो टेबुलर फॉर्मेट में क्वेश्चन होता है यह आपको तीनों पेपर में से जो क्वेश्चन मिले हैं आपको कर लेने, क्योंकि आप देखिए टेबल वाला जो आपका यहाँ पर कंपाउंड और नेम्स पूछा जाता है आपको मोस्टली आपको आएगा ही आएगा, और आईयूपीएसी नेम भी आपको बन सकता है। तो दोनों पेपर में ये जो क्वेश्चन मैंने आपको दिए वो ज़रूर करके जाते हो। और देखिए तीन नंबर वाले क्वेश्चन में भी आपको लगभग यह मिलने वाला है, जो कि लगभग तीन मार्क्स के लिए आपको एक टेबल आएगा, दो मार्क्स के लिए एक टेबल और तीन मार्क्स के लिए टेबल। तो मैंने लगभग दो पेपर लिए वो दोनों अगर आपने नहीं देखे तो इस यानी कि वीडियो के एंड में ही आपको यहाँ पर और यहाँ पर दो वीडियो मिल जाएंगे, तो आपको दोनों वीडियो वॉच कर लेना है पेपर से पहले, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस टाइप क्वेश्चन आपको बनता ही है, न्यू पेपर पैटर्न है, तो मोस्टली आपको इस वाले क्वेश्चन के लिए तैयार रहना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कंपाउंड और नेम आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, बट लगभग आप तीन से चार पेपर में जो भी दिया है वो करके जाते हो तो सफिशिएंट है, आपका क्वेश्चन फंस जाएगा, ठीक है, यानी कि आप इजीली आंसर कर पाओगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन एज सच आप खुद से लिख सकते हो। देखिए what happen when methane is burn in air, write the balance chemical equation for the same. तो सिंपल आप एक मार्क्स के लिए तो यह लिख सकते हो अगर आप पढ़ के जाते हो। तो आप सिंपल यह जो यहाँ पर वन वर्ड क्वेश्चन दिया है आपको यह पढ़ के जाते हो। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, सिंपल आप देखिए क्वेश्चन देख के जाइए, state the type of current in figure A and B, state the type of current, किस टाइप करंट है ए और बी में, ये आपको लिखना है। और आप देखिए क्वेश्चन आपको ऐसे बनेगा, आप मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख के जाइए, मोस्टली आपको एक डायग्राम मिलेगा और उसको आपको लेबल करना होता है, लेबलिंग करना होता है, तो वह भी लगभग दो मार्क्स के लिए आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तो उसे आप ज़रूर करके जाते हो। लगभग पिछले पेपर में मैंने उस टाइप एक क्वेश्चन लिया है, तो उसे ज़रूर देखना है। देखिए answer the following question any five, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए और मोस्टली पासिंग वाले जो छात्र होंगे उनके लिए लगभग पाँच मार्क्स का आपको इस टाइप क्वेश्चन मिलेगा, एक पैराग्राफ मिलेगा आपको, या फिर फिल इन द ब्लैंक इस टाइप क्वेश्चन बनता ही है। तो आप इस टाइप क्वेश्चन वाले जो यानी कि पूरे क्वेश्चन बनते हैं, या फिर मैंने लगभग तीन पेपर दिए, यह पेपर पकड़ के तीन most important board level question paper दिए, उसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में यह भी क्वेश्चन दिया है, ठीक है। तो यह वाला और उस पेपर में यानी कि जो आज सुबह मैंने पेपर लिया है उस पेपर के लगभग आप पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन करके जाते हो तो आपका लगभग क्वेश्चन फंस जाना चाहिए, क्योंकि देखिए आपको क्या आया यहाँ पर, complete the paragraph by using proper word given in the bracket. तो आप देखिए यहाँ पर आपको लगभग यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक में वन One two three four five, five लगभग आपको यहाँ पर वर्ड फिलअप करने होंगे, बट यहाँ पर आपको ज़्यादा दिए तो आपको सिंपल ये पढ़ के लगभग पाँच वर्ड यहाँ पर फिल करना आना चाहिए। तो इस टाइप क्वेश्चन के लिए आप तैयार हो जाइए, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन पाँच मार्क्स के लिए आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है लगभग पिछले पेपर का जो लगभग मैंने यहाँ पर सेकंड पेपर लिया है मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसमें से जो पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है वो आपको ज़रूर देख के जाना है, इस टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। और देखिए कंप्लीट टेबल, वह भी मैंने आपको बोला था कि एलिमेंट और आपको, अ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस टाइप भी बन सकता है, बट, अ, एज सच इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पिछले पेपर का जो लगभग तीन मार्क्स के लिए, अ, ये जो टेब-, टेबुलर क्वेश्चन दिया है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो उसे आप करके जाते हो, इसे आप रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए इस टाइप भी क्वेश्चन आपको बनता है कि आपको एक, अ, यानी कि बड़ा वाला क्वेश्चन मिलेगा और फिर आपको सब क्वेश्चन लगभग तीन मिलेंगे तीन मार्क्स के लिए। तो देखिए यहाँ पर क्या कुछ पूछा है, Uh, can ionic compound con-, uh, conduct the electricity, what is the meant by ionic compound and give two example of ionic compound other than KCl। तो आप देखिए यह क्वेश्चन आप ज़रूर, uh, देख के जाते हो, uh, थोड़ा इंपॉर्टेंट बनेगा तो आप एक बार रीड आउट करके जाते हो। उसके बाद देखिए मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आपको रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन इस टाइप आपको क्वेश्चन एक बनेगा, लिख लीजिए आप, क्योंकि देखिए पिछले पेपर में भी आपको मैंने इस टाइप एक क्वेश्चन दिया था लगभग तीन या फिर पाँच मार्क्स के लिए, और ज़्यादातर क्वेश्चन आपको आएगा ही आएगा इस टाइप। तो यह क्वेश्चन आपको मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट टिक करना है। देखिए observe the given figure and answer the following question, और आपको इस टाइप डायग्राम देगा और आपको देखिए जैसे कि यहाँ पर सनलाइट पड़ा, देन यहाँ पर वाटर ड्रॉप है, यहाँ पर कौन से कलर या फिर रिफ्लेक्शन का हुआ है, रिफ्रैक्शन का हुआ है, डिफ्रैक्शन का हुआ है, सब कुछ पूछेगा आपको, लेबलिंग करने को भी बोलेगा, तो आपको डायग्राम भी ध्यान में रखनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको इस टाइप डायग्राम, अ, यानी कि दे रहेंगी और आपको सिंपल यहाँ पर जो क्वेश्चन है, सब क्वेश्चन है, उसका आंसर लिखना होता है। तो देखिए identify and write the natural process shown in the figure, तो कौन सी प्रोसेस है आपको लिखना है। डोंट वरी गाइस, सभी क्वेश्चन के मैंने आपको आंसर प्रोवाइड किया है, ठीक है। आंसर शीट में आपको सब कुछ मिल जाएगा। मैं आपको यहाँ पर only board level important question यानी कि डिस्कस कर रहा हूँ जो आपको पेपर में देखने को मिल सकते हैं, उसी टाइप क्वेश्चन, अ, आपको पेपर में देखने को बन सकते हैं। तो आपको यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर से पहले ज़रूर देख के जाना है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है list the phenomenon observe in the, observe this process, तो कौन सा फिनोमिनन है आपको सिंपल लिखना है। उसके बाद देखिए when is this process seen, आपको कब ये प्रोसेस देखने को मिलती है, तो ये क्वेश्चन का आंसर देख ही लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन नंबर थ्री और थ्री में से, अ, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, तो आंसर शीट देखिए आप प्रॉपरली आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर थ्री और थ्री में से लगभग फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, तो हम इसका जो आंसर है पूरा आंसर यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको लगभग, अ, पाँच नंबर का क्वेश्चन मिलता है और इसके लगभग आपको थ्री सब क्वेश्चन है उसके आंसर दिए। तो देखिए the natural process shown in the figure is formation of rainbow, वहाँ पर एक रेनबो यानी कि बन रहा है। उसके बाद देखिए the phenomenon observe in this process are refraction, देखिए रिफ्लेक्शन नहीं है रिफ्रैक्शन है, तो इसे आप ध्यान में रखिए, जहाँ पर रेनबो होता है वहाँ पर क्या होता है रिफ्रैक्शन।
Internal reflection and dispersion of light. Mostly यहाँ पर रिफ्लेक्शन और internal reflection and dispersion of light, ये भी आपको लिखना मस्ट है, ठीक है। उसके बाद देखिए थर्ड जो सब क्वेश्चन है, this process rainbow is seen whether the sun is behind the observer and water droplet in front, in the front, ये आपको लिखना है। यह बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। तो तीनों स्टेटमेंट आप करके जाते हो और उस टाइप आपको क्वेश्चन बनता है तो आपको ज़रूर अटेम्प्ट करना आना चाहिए, ठीक है। गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है और जो मैं लगभग यहाँ पर तीन से चार पेपर लूँगा आपके पेपर से पहले, बोर्ड लेवल क्वेश्चन पेपर है, पूरा एनालिसिस करके लगभग आपको यहाँ पर क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं और मोस्टली आपको इसी टाइप क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो आप यह क्वेश्चन बिल्कुल यहाँ पर मिस नहीं करेंगे। हर एक क्वेश्चन को आपको क्या करना है, लगभग दो बार तो आपको रीड आउट करके जाना ही है। और लगभग दस से पंद्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलते हैं लगभग एक दो वीडियो में से, तो आपको वह क्वेश्चन रीड करने में सिंपल लगभग बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे, लगभग बीस मिनट लग जाएंगे और आपको रिवीजन करने में बीस मिनट, मतलब लगभग दो वीडियो मिलाकर, यानी कि दो वीडियो मिलाकर आपको ओनली वन आवर देना है, मतलब टोटल लगभग चार वीडियो यानी आपको दो आवर यहाँ पर देना है। तो सिंपल आपका पूरा लगभग यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पूरा बेस बन जाएगा। तो आपको उसके रिगार्डेड क्वेश्चन बनता है तो आप ज़रूर अटेम्प्ट करके आएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपको मस्ट है और ये ज़रूर करके जाते हो। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर, अ, दिस टाइप लगभग आपको क्वेश्चन बनेंगे ही। आप देखिए ए बी सी करके आपको सब क्वेश्चन पूछा है तो सिंपल पढ़ के जाइए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद देखिए मैंने कहा था और उस टाइप क्वेश्चन आपको इस बार भी बनेगा। मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने आपको बोला है कि आपको लेबलिंग करने के लिए आएगा, तो जितने भी मैं पेपर प्रोवाइड कर रहा हूँ उसमें से जो आपका यहाँ पर लेबलिंग वाला क्वेश्चन है आप ज़रूर अटेम्प्ट करके जाते हो। तो देखिए यहाँ पर आपको दिखा है कि write the proper names of the orbit of satellite shown in the following figure and their heights from the earth surface. तो आप देखिए यहाँ पर आपको एज सच भी क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ पर आपको आंसर भी प्रोवाइड किया है कि यहाँ पर आप देख सकते हो। तो आप देखिए यहाँ पर क्वेश्चन, अ, नंबर सेवन और उसका आंसर देखिए, लो अर्थ ऑर्बिट था, एक मीडियम अर्थ ऑर्बिट और एक, अ, हाई अर्थ ऑर्बिट। अगर आप ये तीनों यहाँ पर लेबलिंग सही से कर देते हो तो भी आपका आउट ऑफ मार्क्स बनेगा। ऐसे नहीं यहाँ पर आपको स्पेसिफिकली पूछा होगा कि आपको किलोमीटर में यहाँ पर लिखना है कि कितना किलोमीटर है आपका low earth orbit, medium earth orbit, तो आपको ये ध्यान रखना है। अगर आपको ऐसे ही लगभग यहाँ पर ऑर्बिट के नाम भी लिख के आते हो कि लो ऑर्बिट है, लो अर्थ ऑर्बिट है, हाई अर्थ ऑर्बिट है, यह भी चलेगा, डोंट वरी। इसके बाद देखिए height above the earth surface, यह आपको इतना लिखने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको स्पेशली बोला है कि आपको किलोमीटर में यहाँ पर यानी कि इंडिकेट करना है तो आप करेंगे, नहीं तो आप सिंपल लिखना है कि कौन सा ऑर्बिट है, बस यही आपको करना है। तो आप देख सकते हो यह क्वेश्चन भी आपको, अ, देख लेना है, ओनली रीड आउट करते हो तो भी आपका यानी कि, अ, वो क्वेश्चन अगर आता है तो बन जाएगा। उसके बाद देखिए, अ, जो क्वेश्चन नंबर फोर होता है उसमें आपको ओनली वन क्वेश्चन सॉल्व करना है और लगभग दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो देखिए इतना आपका लगभग यहाँ पर इजी टू मॉडरेट पेपर आता है, ज़्यादा हार्ड लेवल नहीं होता, क्योंकि अगर आपका पाँच मार्क्स का यह क्वेश्चन बन गया, जैसे कि आपको पैराग्राफ मिलेगा और पाँच क्वेश्चन, अ, जो सब क्वेश्चन है आपको पैराग्राफ से ही अटेम्प्ट करना है, तो आपका लगभग वो भी क्वेश्चन ईजिली बन जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पाँच मार्क्स के लिए वो यानी कि यह जो क्वेश्चन बताया है इसमें भी आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, बट देखिए इसमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आप देख सकते हो ये क्वेश्चन आपको कर लेना है। यहाँ पर देखिए आपको डायग्राम मिलेगी। मोस्टली मैंने कहा है हर एक पेपर में आपको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ कि आपको रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन यह वाला क्वेश्चन आपको छोड़ना ही नहीं, हर एक पेपर में इस टाइप क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, तो सभी क्वेश्चन को आपको कर लेना है। और उसके बाद यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, जैसे कि observe the following figure and answer the question. Simple आपको फिगर यहाँ पर ऑब्जर्व करना है, जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चन देखिए क्या पूछे है, which optical instrument has the arrangement of lenses as shown in the figure. उसके बाद state the use of telescope, आपको यूज़ यहाँ पर लिखना है, मे बी यह क्वेश्चन दो मार्क्स के लिए होगा। How can we get different magnification in this optical instrument and draw the figure again and label it properly. Okay okay, यह दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन है। आपको फिर से क्वेश्चन यानी कि देखिए आपको यहाँ पर यानी कि यही आपको पेपर में यहाँ पर लिखना है और उसका आपको लगभग यहाँ पर क्या कुछ प्रोसेस है, क्या लेबलिंग है, ये लेबलिंग करना है। तो आप देखिए इस टाइप आपको सब क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे और पाँच मार्क्स के लिए मोस्टली आपको पैराग्राफ क्वेश्चन और इस टाइप क्वेश्चन बन सकता है। तो देखिए पूरा पेपर आपको एज इट इज़ देखने को नहीं मिलने वाला, ठीक है, मैं बार बार बता रहा हूँ, पूरा पेपर आपको एज इट इज़ नहीं आएगा, बोर्ड लेवल के क्वेश्चन है, आपको इसी टाइप क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो इससे क्या होता है, आपको एक रफली आइडिया आ जाता है, हाँ पेपर ज़्यादा हार्ड नहीं होता, इजी टू मॉडरेट आता है। और इस टाइप अगर क्वेश्चन आपको मिल गए तो फिर आपको मतलब यह क्वेश्चन करके जाना ही है और यह क्वेश्चन का आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा लेना है। तो मोस्टली आपको यहाँ पर पूरा क्वेश्चन पेपर के साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए उसका आंसर पेपर से पहले आप ज़रूर रीड करके जाते हो। और जिसने भी वो पिछले लगभग दो वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट दिए हैं मैंने वह नहीं देखे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक करके सिंपली वहाँ पर जाकर आपको वीडियो वॉच करना है। तो चलिए देख लेते हैं किस प्रकार आपको यह क्वेश्चन पेपर और आपको यह इसका जो आंसर शीट है दोनों पीडीएफ आपको किस प्रकार डाउनलोड करने हैं। आपको सर्च करना है अपनी जॉब डॉट कॉम, आप स्पेलिंग अच्छे से देख लेते हो, यहाँ पर अपनी जॉब डॉट कॉम आपको इस प्रकार सर्च करना है और सर्च करते ही आपके सामने यह वाला वेबसाइट आ जाएगा, ठीक है, यह वेबसाइट आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। सिंपल आप क्लिक करते ही यानी कि थोड़ा आपको स्क्रॉल डाउन करना है, आप देख सकते हो यहाँ पर थोड़ा आप रिफ्रेश भी कर लीजिएगा पेज को, थोड़ा नीचे जाइए आप, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखिए Maharashtra Board Science 1 आपको यहाँ पर पेपर दिख रहा होगा, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको थोड़ा यहाँ पर नीचे जाना है, नीचे जाते ही आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा जो कि आपका जो यहाँ पर साइंस 1, साइंस 2, उसके बाद हिस्ट्री, जियोग्राफी, अदर सब्जेक्ट और आपका यहाँ पर मराठी मीडियम नीचे है और English medium ऊपर है, ठीक है। तो फिर अगर आपको यहाँ पर साइंस 1 का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। सिंपल क्लिक करते ही आप दूसरे पेज पर आएंगे और आपको थोड़ा नीचे जाना है और यहाँ पर आपने क्लिक कर दिया तो आपका यह पेपर डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर है एक पेपर अवेलेबल जो आपको प्रीवियस पेपर दिए है, यहाँ पर अवेलेबल है। तो सिंपल आपको यहाँ पर क्लिक करते चलना है और पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए गाइस, अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके आपको WhatsApp Group को भी ज्वाइन कर लेना है। Link available in description box. Thanks.